चीन हाल की स्मृति में दुनिया का सबसे खराब प्रदर्शन कर रहा है नस्लवाद के रूप में, जिसमें वे उईघर के खिलाफ नरसंहार के माध्यम से उनकी संस्कृति, भाषा, परंपराओं और जीवन के तरीके को मिटाने के इरादे से उन्हें इकट्ठा कर रहा है, जिनमें से लाखों लोग कॉन्सेंट्रेशन काम्प्स में पीड़ित हैं। लगभग दो दर्जन एक्टिविस्ट समूहन ने कहा है कि चीन के xinjiang क्षेत्र में ज़्यादातर मुस्लिम उईघरों के खिलाफ नरसंहार हो रहा है। नरसंहार इंसानियत के खिलाफ होने वाला सबसे बड़ा जुर्म है। ये एक ऐसा जुर्म है जो लोगों के पूरे समूहों के खिलाफ होता है, उनके सामूहिक विनाश और अस्तित्व से बाहर निकालने के प्रयास में। भारत में कुछ 200 मिलियन मुस्लिम हैं, दुनिया की सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी, जबकि भारत एक प्रमुख हिंदू देश है। मुस्लिम की आबादी भारत में 25% है, जिनमें से अधिकतर सुन्नी है। गुजरात में मुस्लिम समुदाय 2002 के दंगे के बाद परिणाम स्वरूप आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों के गंभीर अभावों को झेल रहे हैं। एक रिपोर्ट से पता चला है कि मुस्लिम व्यक्तियों, विशेष रूप से महिलाओं को महत्वपूर्ण अधिकार नहीं मिलते, जैसे कि काम करने का अधिकार, शिक्षा, स्वास्थ्य और भेदभाव का पर्याप्त मानक। जम्मू और कश्मीर, देश का एक मुस्लिम बहुसंख्यक राज्य, को पिछले अगस्त उसकी स्वायत्तता से छीन लिया गया था और तब से इसे बंद कर दिया गया है। कुछ गवाहों के अनुसार, बड़े पैमाने पर हिरासत और यातना नया मानक है। 150 दिन के लिए सरकार ने राज्य को विशेष स्थिति को रद्द कर दिया, इंटरनेट बंद कर दिया और केवल एक डिग्री तक सीमित कर दिया। बिहार के राज्य में 2018 में एक योजनाबद्ध सांप्रदायिक दंगे के कारण एक तिहाई हिस्सा आग में झोंक दिया गया था। राज्य के कई हिस्सों में रामनवमी के बाद एक सप्ताह में सांप्रदायिक झड़पें हुई जो भाजपा, आरएसएस और बजरंग दल के सदस्य द्वारा बिना अनुमति के जुलूस निकालने के बाद भड़क उठी। एक हफ़्ते बाद रामनवमी के जुलूस के दौरान झड़पें हुई, जिसके दौरान दो समुदाय के बीच पत्थर के द्वारा हिंसा हुआ, जिससे दोनों पक्षों के लोग घायल हुए। कुछ ही दौरान में दोनों समुदाय के लोग हिंसा पर उतर आए, जिसमें मस्जिद के साथ बर्बादी की गई और कुछ लोग मस्जिद के ऊपर भगवे रंग का झंडा फहराने की कोशिश कर रहे थे।
केरला एक ऐसा राज्य है जहाँ हिंदू, मुस्लिम और ईसाइयों के बीच सभ्य अस्तित्व से देखा जाता है। यह उत्तर भारत के अन्य शहरों और राज्यों के साथ विरोधाभास है, जहाँ इस्लाम के खिलाफ बढ़ती बढ़ती नफरत हिंदू और मुस्लिम को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा कर देती है। uighurs मुस्लिम धर्म के होते हैं और इस्लाम उनकी ज़िंदगी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, जिसमें इनकी भाषा तुर्की है। xinjiang क्षेत्र में होने वाले विकास ने हान चाइनीज़ को आकर्षित किया है, जिन्हें बेहतर रोज़गार और अवसर दिए जाते हैं, जिसके कारण वीगर में नाराज़गी है। विमान अपहरण, बम और चाकू के हमलों जैसे वीगर द्वारा हमलों की एक निंदा के जवाब में अधिकारियों ने आतंकवाद के खिलाफ एक वार्षिक अभियान शुरू किया है। 1990 के दशक में और फिर 2008 में बीजिंग ओलंपिक के बाद चीन वीगर पर अपनी पेट बढ़ा रहा है। 2009 में अशांति में लोगों की हत्या की गई, जिससे सुरक्षा में वृद्धि हुई और कई वीगर को संदिग्धता के रूप में हिरासत में लिया गया। Communist communist party of China द्वारा किया गया नरसंहार जर्मनी में नाजियों द्वारा किए गए नरसंहार के समान है, जिसमें वीगर महिलाओं की व्यवस्थित नसबंदी की रिपोर्ट सामने आई है। चीन में एक लाख से अधिक तुर्क वीगर को एकाग्रता शिविरों, जेलों और जबरन श्रम कारखानों में हिरासत में रखा गया है। ये बंदी सेना शैली के अनुशासन, विचार परिवर्तन और फास्ट कन्फेशन के अधीन है। उनके साथ दुर्व्यवहार, अत्याचार, बलात्कार और यहाँ तक कि उनकी हत्या भी की जाती है। जो जीवित रहते हैं वो विद्युतीकरण, वाटर बोर्डिंग, बार बार पिटाई, तनाव की स्थिति और अज्ञात पदार्थों के साथ इंजेक्शन के अधीन होते हैं। इन सामूहिक निरोध शिविरों को शारीरिक और मनोवैज्ञानिक नुकसान पहुँचाने और ईगर लोगों की भावना को मानसिक रूप से तोड़ने के लिए तैयार किया गया है। चीनी पुरुष घर पर रहने वाली उईघर औरतों को शोषण कर रहे हैं, क्योंकि उनके पति को एकाग्रता शिविरों में रखा गया है। कई रिपोर्टों के अनुसार वीगर महिलाओं को बिना बुलाए चीनी मेहमानों के साथ बिस्तर साझा करने की मजबूरी पड़ी। एसोसिएटेड प्रेस से विद्वान एड्रियन जेन्स की एक खोजी रिपोर्ट में सबूत से पता चलता है कि चीन व्यवस्थित रूप से गर्भावस्था की जाँच, जबरन इंटर इंट्रायूटरिन डिवाइस, नसबंदी और यहाँ तक कि xinjiang में वीगर और अन्य मुसलमानों को आबादी को कम करने के लिए गर्भपात का उपयोग कर रहा है। ये ही नहीं, ज़्यादा बच्चे होने के जुर्म माना जाता है, जिसकी सज़ा इनकार्सरेशन होती है। रिपोर्ट के द्वारा जानकारी ये भी बताती है कि अधिकारियों ने ऐसे माता पिता का शिकार किया है, उन्हें उनके परिवार से दूर किया जाता है अगर वो भारी जुर्माना ना दे पाए तो। xinjiang क्षेत्र के चारों ओर जन्मतिथि गिरती रही, पिछले साल 24 परसेंट की तुलना में घटी और पूरे देश में 4.2 परसेंट, जबकि वह क्षेत्र की आबादी चीन का सिर्फ़ 1.8 परसेंट हिस्सा बनाती है। द गार्डियन के अनुसार चीन दुनिया में कॉटन का सबसे बड़ा सप्लायर है और देश का 84 परसेंट कॉटन का उत्पादन xinjiang से लिया जाता है। एक्टिविस्ट ने 38 कंपनियों का नाम दिया है जो जबरन uighurs या तुर्क मुस्लिम श्रम से जुड़ी है, जैसे कि नाइक, H&M, Apple और सैमसंग। नाइकी ने uighurs के रोज़गार से संबंधित जोखिमों को पहचान करने के और उनकी सहायता करने के लिए परिश्रम करके दावों को जवाब दिया। xinjiang में परिचालन करने वाले निर्माता के साथ सभी संबंधों को काटकर H&M ने जवाब दिया। बिज़नेस इनसाइडर के एक लेख ने एंटी स्लेवरी इंटरनेशनल के सीईओ जैस्मिन ओकॉनर ने ये कहा कि एकमात्र तरीका है कि ब्रांड्स यह सुनिश्चित कर सके कि वो इस शोषण के माध्यम से मुनाफा नहीं कमा रही हैं। क्षेत्र से बाहर निकलना और इन क्षेत्रों के सप्लायर के साथ संबंध को समाप्त करना इस चीनी सरकारी की प्रणाली को खत्म करने का एक रास्ता है। china ने पिछले कई वर्षों में अपने आसपास के देशों जैसे कि जापान, भारत, ताइवान, वियतनाम और नेपाल को काफ़ी परेशान किया है। और अब इस लिस्ट में हांगकांग भी शामिल हुआ है क्योंकि china ने राज्य में असहमति को कुचलने के लिए ड्रैकोनियन राष्ट्र सुरक्षा कानून लागू किया है। तुर्दी होजा ने दावा किया कि दुनिया के बड़े पैमाने पर मौन रखने के कारण आज ये मानव अधिकारी त्रासदी धीरे धीरे एक पूर्ण विकसित नरसंहार में बदल गया है। अब जब लाखों लोग अपने घर की रेखा तक सीमित हैं, एक ऐसी महामारी के कारण जो चीन में पैदा हुई, लोगों के पास आँख खोल के चीन की सच्चाई देखने का मौका मिला है और साथ ही अपने आप की गलती मानने का कि उनका अंधापन इस महामारी के लिए आंशिक रूप से जिम्मेदार है और uighurs का त, की तरफ़ चीन का आक्रामक व्यवहार के लिए भी।
बीजिंग ने उईघर समुदाय के खिलाफ होने वाले दुर्व्यवहार को बार-बार इनकार किया है और ये कहा है कि xinjiang में होने वाले कार्रवाई आतंकवाद को मुकाबला करने के लिए करी जा रही है और इसे वोकेशनल ट्रेनिंग बुलाया जा रहा है। बिजनेस इंसाइडर के लेख से पता चलता है कि यूके में चीन के राजदूत को ड्रोन फुटेज के साथ सामना किया गया था, जिसमें वीगरों को आंखों पर पट्टी बांधकर दिखाया था, बंधे हुए थे और गाड़ियों पर लादने के लिए तैयार थे। राजदूत लियू शियोमिंग ने बीबीसी के एंड्रयू मार को फुटेज की सत्यता में इनकार नहीं किया, लेकिन जोर देकर कहा कि यह देश में कैदियों के नियमित स्थान स्थानांतरण की फुटेज हो सकती है। मिस्टर शी जिनपिंग ने ये आपराधिक कर्तव्यों को जारी रखने का अपना स्पष्ट संकेत दे दिया है, लेकिन फिर भी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिक्रिया कमजोर बनी हुई है। ईयू ने अपने आप को क्षेत्र में पर्यवेक्षक के भेजने के लिए अनुमति मांगने तक सीमित कर दिया है। इस समय जिसकी जरूरत है वो है एक ठोस और एकीकृत प्रतिक्रिया की, जो सब लोकतांत्रिक देश द्वारा हो।